हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम लेकर आए हैं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें हम बात करने वाले हैं भ्रूणपोष और भ्रूणकोष। दोनों दोनों के शब्द जो हैं लगभग बेटा समान होते हैं, बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। और अगर हम क्वेश्चन की बात करते हैं तो कई बार क्वेश्चन अंतर में पूछा जाता है, कई बार केवल ये पूछ लिया जाता है कि भ्रूणकोष क्या है विस्तार से बताइए, कई बार ये पूछा जाता है भ्रूणपोष क्या है डायग्राम सहित एक्सप्लेन करिए। तो ये कंप्लीट जो कॉन्सेप्ट बेटा मैं आपको सिखा दूंगा, आप चाहे क्वेश्चन जहां से भी पूछा जाए इस topic से, और बेटा पूछा ही पूछा जाएगा क्वेश्चन, तो चाहे जहां से क्वेश्चन पूछा जाए आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि पूरा कॉन्सेप्ट सिखा दूंगा, साथ ही साथ कैसे लिखना है इस चीज को भी मैं लास्ट में बता दूंगा। आइए कॉन्सेप्ट को सीखते हैं। आपको पता होगा एक फ्लावर की अगर हम बात करते हैं तो आपको पता होगा फ्लावर में ये वर्तिकाग्र है, ये वर्तिका है और नीचे वाले भाग को अंडाशय बोलते हैं। अंडाशय में बीजांड पाया जाता है, इस तरह करके आपने बीजांड पढ़ा होगा, बीजांड ऐसे पाया जाता है। और बीजांड में ही क्या पाई जाती है, एक छोटी सी संरचना ये वाली जो सामने आपको दिख रही होगी, बड़ी सी दिख रही है, मैंने जूम करके इसको बना रखा है। तो अगर इस छोटी संरचना की हम बात करते हैं बेटा, तो इस छोटी सी संरचना को हम लोग भ्रूणकोष बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भ्रूण कोष के नाम से जानते हैं। अब ध्यान से इस स्ट्रक्चर को पढ़िएगा, कई दफा कई बार केवल डायग्राम पूछा जाता है कि भ्रूणकोष का डायग्राम बनाइए। भ्रूणकोष के डायग्राम में आप देखेंगे तो तीन सेल ऊपर आपको दिखेंगी, इन तीनों सेल को एंटीपोडल सेल और हिंदी में प्रतिमुखी कोशिकाएं बोलते हैं, प्रतिमुखी कोशिकाएं बोलते हैं। इसके बाद नीचे तीन सेल पाई जाती हैं, इन तीनों सेल को अगर हम देखेंगे तो अगल और बगल वाली सेल को हम लोग हेल्पर सेल यानी सहायक कोशिकाओं के नाम से जानते हैं, सहायक सेल के नाम से जानते हैं। और जो सेंटर वाली सेल होती है इसको हम एग सेल के नाम से जानते हैं, जो इनके बीच में पाई जाती है, इसको हम एग सेल यानी अंड सेल के नाम से जानते हैं। एक बीच में भी कोशिका पाई जाती है एकदम से सेंटर में, इस कोशिका को हम ध्रुवीय कोशिका या पोलर सेल के नाम से जानते हैं। ये तो नेमिंग मैंने कर दी है, ये diagram very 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 important है बेटा, बहुत बार पूछा जाता है, ये fix question है, यहां से क्वेश्चन आना ही आना है, किस तरह का क्वेश्चन आएगा ये डिपेंड करता है, इसलिए पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट बेटा मैं आपको सिखा रहा हूं। तो आपको पता चल गया होगा ऊपर वाली तीनों कोशिकाओं को प्रतिमुखी कोशिकाएं यानी एंटीपोडल सेल, बीच में जो सेंटर में होती है पोलर सेल, नीचे की तीन कोशिकाएं जो होती है उनमें से अगल बगल वाली को सहायक कोशिका और बीच वाली सेल को एग कोशिका के नाम से जानते हैं। अब हम देखेंगे, ये तो पूरा मैंने भ्रूण कोष बना दिया, भ्रूण कोष आपको समझ में आ गया होगा। भ्रूण पोष का निर्माण कैसे होता है वो देखते हैं बेटा। जब नर युग्मक अंदर पहुंच जाते हैं पराग नलिका द्वारा, तो दो नर युग्मक एक साथ रिलीज होते हैं। एक नर युग्मक अंड कोशिकाओं के साथ संलयित होता है और दूसरा नर युग्मक ध्रुवीय कोशिकाओं के साथ संलयित होता है। तो अब खुद बताओ, पोलर सेल पहले किस फॉर्म में थी? पोलर सेल पहले टू एन फॉर्म में थी, क्योंकि पहले से दो केंद्रक थे, एक केंद्रक और आ गया नरयुग्मक के रूप में, तो केंद्रक की संख्या कितनी हो गई? थ्री एन हो गई। और इसी को हम लोग भ्रूण पोष बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं?
भ्रूण पोष बोलते हैं। और भ्रूणपोष किसके लिए जाना जाता है बेटा? पोषण के लिए जाना जाता है। किसके लिए जाना जाता है? पोषण के लिए जाना जाता है। और एक नर युग्मक अंड कोशिकाओं के साथ संलयित होता है। तो अंड कोशिकाओं में पहले से एन युग्मक थे, एक एन युग्मक नर युग्मक के रूप में आ गए, तो टोटल कितना हो गया बेटा? टू एन हो गया। और इस टू एन को हम लोग जाइगोट बोलते हैं और इसी को पूरी प्रोसेस को हम लोग डबल फर्टिलाइजेशन या दोहरा निषेचन के नाम से जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर दो बार निषेचन हो रहा है। एक निषेचन से भ्रूणपोष का निर्माण हो रहा है और एक निषेचन से जाइगोट का निर्माण हो रहा है। और ये हो कहां पे रहा है? भ्रूणकोष में हो रहा है बेटा। तो अब आओ अंतर देख लेते हैं दोनों के अंतर सामने आपको दिख रहे होंगे। देखो भ्रूणकोष की बात करते हैं तो भ्रूणकोष क्या होती है? अगुणित रचना होती है, जबकि भ्रूणकोष में त्रिक संरचना होती है। त्रिक का मतलब तीन न्यूक्लियस में पाए जाते हैं, थ्री एन में पाया जाता है बेटा ये, ठीक है। भ्रूणकोष कहां पे पाया जाता है? भ्रूणकोष बीजांड में पाया जाता है और ये बीजों में पाया जाता है। बीजों में मतलब जब फर्टिलाइजेशन के बाद बीज ही तो बनती हैं, तो ये बीजों में पाया जाता है। इसका निर्माण निषेचन के पहले हो जाता है, जबकि इसका निर्माण निषेचन के बाद होता है। अभी भी मैंने बताया जब निषेचन होता है तो two N plus three N मिलाकर, sorry two N plus N मिलाकर थ्री एन बनाती है, निषेचन के बाद होता है यानी, ठीक है। इसमें भोजन संचयित नहीं होता है, भ्रूणकोष में भोजन संचयित नहीं होता है। और मैंने बताया था भ्रूणपोष तो भोजन के लिए ही बना हुआ है, इसमें होता है। और इसमें अगर हम देखेंगे तो प्रतिमुखी कोशिकाएं, अंड कोशिकाएं, सहायक कोशिकाएं, पोलर कोशिकाएं पाई जाती हैं, जबकि इसमें ये नष्ट हो जाती हैं बेटा। मैंने बताया था इसमें अंड कोशिकाएं और पोलर कोशिकाएं बस पाई जाती हैं, बाकी सब नष्ट हो जाती हैं बेटा। इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया अंतर? I hope ये पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है। हमने जो सीरीज डिजाइन की है केवल उन क्वेश्चनों की बात कर रहे हैं जो पूछे ही पूछे जाएंगे। तो जितने क्वेश्चन के वीडियो आ रहे हैं आप जरूर देखेंगे, चैनल से जुड़ जाएंगे। जितने बेटा हम वीडियो बनाएंगे आप देखेंगे उन्हीं में से क्वेश्चन आपके बोर्ड में आने वाला है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सी सीरीज चल रही है। वीडियो समझ में नहीं आते तो रिपीट वे पर देखें, आपके कॉन्सेप्ट अच्छे होंगे तो जरूर समझ में आएंगे बेटा वीडियो आपको। I hope ये कंप्लीट वीडियो आपको समझ में आया होगा। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Thank you so much for watching, tata, bye bye.